आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
So question में पूछा जा रहा है कि which cells of the retina enables us to see colored objects around us. अगर मैं बात करूँ रेटिना की तो ये हमारा कहाँ प्रेजेंट होता है? आई में, ठीक है। आई हमारा क्या है? एक सेंस ऑर्गन है जिससे कि हमें कौन सी सेंस मिलती है? हमें सेंस मिलती है विजन की, यानी कि हम इसी से देख सकते हैं। इसका एक मेन पार्ट होता है हमारा रेटिना, ठीक है। रेटिना जो होता है इसके अंदर दो प्रकार के हमें सेल्स देखने को मिलते हैं, जिन्हें हम क्या बोल सकते हैं? एक होता है हमारा रॉड सेल्स और एक होता है हमारे कोन सेल्स, ठीक है। तो ये हमारे दो प्रकार के सेल्स हमें देखने को मिलता है हमारे रेटिना में। अब अगर मैं बात करूँ रेड रॉड सेल्स की, तो रॉड सेल्स जो होते हैं इनसे हमें क्या होता है, इनसे हमें अगर हम जैसे डार्क रूम में चले जाते हैं तो हमें जो थोड़ा बहुत दिखता है वो किसी वजह से दिखता है? इन रॉड सेल्स के एक्टिवेट होने की वजह से। यानी कि जब हमारी लेस इंटेंस लाइट होती है, यानी कि जो लाइट की इंटेंसिटी है, जो उसका तेजपन है लाइट का, वो अगर कम है, यानी कि कम लाइट अगर है हमारे रूम में और हमें अगर देखना है, थोड़ी देर बाद आप देखते हैं कि हम एकोमोडेट हो जाते हैं इस डार्कनेस से और हमें थोड़ी बहुत चीज़ें दिखने लगती हैं, तो वो किसकी वजह से हुआ? क्योंकि हमारे रॉड सेल एक्टिव हो गए। अब बात करूँ कोन सेल्स की, तो कोन सेल्स से हमें क्या देखने को मिलता है? इससे हमें देखने को मिलता है कलर, यानी कि जो भी आप कलर देखते हैं, रेड, ग्रीन, ब्लू, ये सब के सब आप कैसे देख सकते हैं? क्योंकि ये हमारे क्या है, ये हमारे कोन सेल्स एक्टिव हो जाते हैं इन सारी लाइट्स को देखने के लिए, और तभी हम यहाँ पर कलर परसीव कर सकते हैं। याद करने के लिए आपको बताऊं तो यहाँ पर C for cone, C for colour, ऐसे आप याद रख सकते हैं इसको। तो यहाँ पर अगर मैं बात करूँ कौन से सेल्स रेटिना के हमें कलर्ड ऑब्जेक्ट्स देखने में हेल्प करते हैं, तो वो तो वो होते हैं हमारा यहाँ पर cone cells. Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।